स्वागत है आप सभी का इस नए लेक्चर में। तो इस लेक्चर में हम exponential formula and logarithmic formula जो कि 1.1.3 है वो हम स्टार्ट करेंगे। तो exponential formula हम सबसे पहले देखेंगे और उसके बाद हम Logarithmic formula देखेंगे। तो ये जो फॉर्मूला होते हैं ना exponential formula, ये आपको ऑलरेडी मालूम होंगे, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ। Exponential formula अब हम डिस्कस करते हैं। तो first one, a raise to x into a raise to y is equal to a raise to x plus y हो जाता है। ये तो आपको मालूम ही होगा। किसी भी रेस टू पावर जो भी होगी, किसी भी न्यूमेरिकल या जिसी, किसी भी वैल्यू की, तो जो भी पावर होती है उनका हम मल्टीप्लिकेशन में एडिशन करते हैं। A raise to x dot a raise to y is equal to a raise to x plus y, जो भी पावर होती है उनकी एडिशन हो जाती है कब, मल्टीप्लिकेशन में। समझ में आ गया? ये की वैल्यू जो भी है वो पॉजिटिव नंबर होती है। जब हम न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो इन्हीं फॉर्मूला का हम यूज करेंगे। तो यहाँ पर फर्स्ट नंबर कंप्लीट हो गया है फॉर्मूला या फर्स्ट फॉर्मूला। अब हम सेकंड फॉर्मूला देखते हैं। तो अब हम सेकंड फॉर्मूला देखते हैं। A raise to x divided by a raise to y is equal to a raise to x minus y हो जाता है। समझ में आ गया? अगर डिवाइड में होगा तो क्या होता है, जो भी पावर होती है उसको हम माइनस करते हैं, या जो भी पावर, पावर होती है तो इन, इन पावर में हम माइनस अप्लाई कर देते हैं। Means a raise to x upon a raise to y. तो इसका क्या हो जाता है, सिंप्लीफाई करके a raise to x minus y हो जाता है। If x is greater than y, means x की जो भी वैल्यू होगी वो y से भी ज्यादा होगी। समझ में आ गया? तो इसका जब कैलकुलेशन करने के बाद ए रेस टू पावर जो भी आती है वो पॉजिटिव में आती है। अगर y की वैल्यू मोटी है, y is greater than x, तो इस फॉर्म में आ जाएगा 1 divided by a raise to y minus x। Means इसमें अगर y की वैल्यू मोटी होगी, x से भी ज्यादा होगी y की वैल्यू, तो इस फॉर्म में आ जाएगा 1 upon a raise to y minus x। समझ में आ गया? या फिर हम इसी को भी रिवर्स किया जाए तो प्लस आ जाता है यहाँ पर। समझ में आ गया? तो ये था फॉर्मूला, सेकंड फॉर्मूला हमारा। उसके बाद थर्ड फॉर्मूला, ब्रैकेट में a raise to x bracket complete raise to y। आप देख सकते हो यहाँ पर ब्रैकेट में ए रेस टू एक्स है, ब्रैकेट कंप्लीट, फिर उस ब्रैकेट का भी पावर दिया है y। तो इस कंडीशन में क्या होता है, is equal to, इसे ही हम ये भी, ये और ये सेम ही है, इसी फॉर्म में अगर हमको दिया जाए तो इसी फॉर्म का हम इस फॉर्म में भी ऐसा भी कन्वर्जन कर सकते हैं। A raise to y bracket में, फिर ब्रैकेट कंप्लीट उसका भी पावर x तो ये भी ये भी वैल्यू और ये भी वैल्यू सेम ही रहेगी। और is equal to a raise to x y समझ में आ गया? इसका, इन सभी का कंडीशन आप देखो। A raise to x power in bracket में अगर ब्रैकेट का भी पावर होगा y तो इसका कन्वर्जन हम इस प्रकार से भी कर सकते हैं। और इस, इन दोनों का भी कन्वर्जन हम इस टाइप में भी कर सकते हैं। तीनों की वैल्यू सेम ही आ जाएगी। उसके बाद a raise to minus x होगा। Fourth formula a raise to minus x होगा तो हम इसका conversion one upon a raise to x हो जाता है। मीन्स यहाँ पर जो पावर निगेटिव में थी, यहाँ पर पॉजिटिव में आ जाती है। माइनस साइन जो भी है, वह यहाँ का निकल जाता है, क्योंकि हम इसे रिवर्स में करते हैं। One divided by a raise to x और फिफ्थ फॉर्मूला क्या है? A raise to x upon y होगा तो हम इसका कन्वर्जन ब्रैकेट में a raise to one upon y bracket complete raise to power x इस टाइप में भी कर सकते हैं। समझ में आ गया? उसके बाद formula six a raise to zero अगर होगा तो उसकी वैल्यू वन आ जाएगी। मीन्स ये मीन्स क्या होता है? कोई भी नंबर होता है। मान लो फाइव रेस टू ज़ीरो उसकी वैल्यू वन ही आ जाएगी। टेन रेस टू ज़ीरो उसकी भी वैल्यू वन ही आ जाएगी। समझ में आ गया? और उसके बाद सेवेंथ नंबर का फॉर्मूला है a raise to one is equal to a ये क्या होगा? कौन से भी वैल्यू होगी? मान लो यहाँ पर फाइव होगी। Five raise to one is equal to five ten raise to one is equal to ten या फिर ट्वेंटी रेस टू वन होगा तो उसकी वैल्यू ट्वेंटी ही आ जाएगी। समझ में आ गया ये सभी फॉर्मूला? ये सभी फॉर्मूला अपने नोटबुक नोटबुक में राइट डाउन करके रखना। जब हम प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, तब यही फॉर्मूले आपको या यही फॉर्मूले आपकी बहुत सारी हेल्प करेंगे। तो इसलिए ये सभी फॉर्मूले आपको या फिर आपको पता होने चाहिए या आपको मालूम होने चाहिए सभी फॉर्मूले। ये यहाँ पर इस फॉर्मूले में जो भी ए एक्स या फिर वाई जो भी है वो आपके नंबर हो जाएँगे। मीन्स यहाँ पर आप कोई भी ए मीन्स टू लिया two raise to two into two raise to two तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? Two raise to two plus two हो जाएगा means two raise to four. तो इसी टाइप में हम इन सभी का यूज़ करेंगे at the time of solving the exam solving the problem. तो यहाँ पर Exponential formula जो भी है वो सभी के सभी हमने डिस्कस किए हैं। अब हम Logarithmic formula देखते हैं। Logarithmic formula तो यहाँ पर सिर्फ़ टू ही फॉर्मूले है, एक ये और एक ये वाला। तो सबसे फ़र्स्ट फॉर्मूला है log one to the base a is equal to zero, log one base a is equal to zero. तो जो भी log वन बेस ए है इसका, तो इसकी वैल्यू जीरो आ जाएगी। फिर ये चाहिए आपका कोई भी हो, कोई भी नंबर हो, चाहे वो वन टू थ्री फोर एक्सेट्रा कोई भी नंबर हो, अगर यहाँ पर वन है तो इसकी वैल्यू जीरो आ जाएगी। The logarithm to any base of one is zero, यहाँ पर भी मेंशन किया है। फॉर एग्जाम्पल अब हम देखते हैं log टेन या फिर log one to the base ten है इसका, तो इज इक्वल टू इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो ही आ जाएगी। उसके बाद log one base three is equal to zero, means जो भी log वन की वैल्यू जीरो ही आ जाती है, फिर उसका बेस कितना भी हो log वन की वैल्यू जीरो ही आ जाती है, बेस कौन सा भी हो उसका। समझ में आ गया ये फर्स्ट फॉर्मूला, ध्यान में रखना, log वन की वैल्यू जीरो आ जाती है, चाहे फिर उसका बेस कितना भी हो, वन हो, टेन हो, टेन हो, थ्री हो, टू अंडर रूट टू होगा, कोई भी बेस होगा जीरो ही आ जाएगी, log वन की वैल्यू जीरो आ जाती है। तो ये हो चुका हमारा फर्स्ट फॉर्मूला। उसके बाद सेकेंड फॉर्मूला देखते हैं, log a to the base a is equal to one. ये फॉर्मूला क्या है, log a है और उसका बेस भी ये ही है, log a है और उसका बेस भी a है, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाती है, वन आ जाती है। एग्जाम्पल लेते हैं हम, for example log two base two is equal to one और log four base four is equal to one. समझ में आ गया? यहाँ पर भी ये होना चाहिए और यहाँ पर भी, मीन्स ये वाले भी, ये वाला, ये वाली भी टर्म जो होती है वही log का बेस होना चाहिए, तभी इसकी वैल्यू वन आ जाती है। समझ में आ गया? ये वाली टर्म जो होती है वही log का बेस होना चाहिए, तभी जो इन सभी की वैल्यू होती है वो वन आ जाती है। ये भी ध्यान में रखना आपने। Log a power, log a base ये होना चाहिए तो उसकी वैल्यू जो है वो वन आ जाती है। तो इस प्रकार से यहाँ पर Logarithmic formula भी कंप्लीट हो जाती है। सिर्फ टू फॉर्मूले है ये और ये वाले सेवन फॉर्मूले है। ये तो आपको पता ही होंगे, आप टेंथ तक इसका बहुत अच्छी तरह से स्टडी किया होगा आपका, अपने a raise to x dot y a raise to y होगा तो हम एडिशन करते हैं, डिवाइड में होगा तो हम सब्सट्रैक्ट करते हैं। इसी प्रकार से हमने सभी फॉर्मूले आज तक देखे हैं, सिर्फ आपको ये टू फॉर्मूले ही नए थे। Log a, log one base a की वैल्यू जीरो होती है और log a base भी a होना चाहिए तो इसकी वैल्यू वन होती है। तो इस तरह से इस लेक्चर में हमने फॉर्मूला डिस्कस किए, Exponential formula देख लिए और Logarithmic भी फॉर्मूला देख लिए। तो इस लेक्चर में बस इतना ही। अगर ये लेक्चर आपको पसंद आता है या कोई क्यूरी होगी इस लेक्चर से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो। अगर ये लेक्चर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब भी करो। तो अब हम नेक्स्ट लेक्चर में टाइप्स ऑफ लॉगरिथम देखेंगे। 1.1.4 को हम स्टार्ट करेंगे और टाइप्स ऑफ लॉगरिथम जो सारे कौन-कौन से टाइप होते हैं वो सब कुछ हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।